हेलो गाइस, वेलकम टू ग्यानी बाबा ब्लॉक्स यूटूब चैनल इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं भारत के इतिहास का एक टॉपिक है 16 महाजन पत्काल जो बहुत ही महत्तोपूर्ण है इसमें हम आज 26 प्रस्ट कराने वाले हैं तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो को सुरू करने पहले अगर आप चैनल मेन्यू है तो चैनल को सस्क्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेश तो आए वीडियो को हम सुरू करते हैं तो आज का पहला प्रस्ट है निमलिखित में से क्या राजा और राज का सही सुमेल नहीं है तो इस प्रस्ण का सही उत्तर हो जाएगा ओप्शन D, आजात सत्रू और थाने स्वर राजा और राज का सुमेल नहीं है तो ओप्शन D is the right answer चले बढ़ते हैं अगली प्रस्ण के और उज्येन का प्राची नाम क्या था? तच्चसीला, इंद्रप्रस्था, अवंतिका, इन में से कोई नहीं तो इस प्रस्ण का सही उत्तर है, ओप्शन C, अवंतिका उज्येन का प्राची नाम था, अवंतिका अवंतिका is the right answer चले बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रस्ण में तो आपकी अगली प्रस्ण है, चम्पा किस महा जन्पत की राजधानी थी? अंग, मगध, वाजी, कोसल तो इस प्रस्ण का सही उत्तर है, ओप्शन A, अंग कि राजधानी जम्पा थी? ठीक है? ओप्शन A is right answer ठीक है दोस्तों? चले बढ़ते हैं, अगली प्रस्ण की और? तो आपका प्रस्ण है, 16 महा जन्पतों के युग में मत्वरा इन में से किसकी राजधानी थी? सूर्य सेन, वत्ष, वाजी, कासी तो इस प्रस्ण का सही उत्तर है, ओप्शन A, सूर्य सेन सूर्य सेन जा right answer चले बढ़ते हैं, अगली प्रस्ण की और? तो आपका प्रस्ण है, निम्ण में कौन सा सुमेलित नहीं है? ओप्शन है, वत्ष, कौसामबी, अंग, चंपा, कौसल, अही चत्र, मत्ष, बिराटनगर तो इस प्रस्ण का सही उत्तर हो जाएगा, ओप्शन C, कौसल, अही चत्र ओप्शन C, जा right answer चले बढ़ते हैं, अगली प्रस्ण में तो प्रस्ण है, निम्ण में से किस बौध गरंथ में छठी सतावदी इसापूरों के 16 महाजन पदों के विशे में सूचना मिलती है तो बौध धर्म के किस गरंथ में 16 महाजन पद के सूचना मिलती है तो इस प्रस्ण का सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन ए, अंगुत्तर निकाए जिसमें 16 महाजन पदों की सूचना मिलती है जो एक बौध धर्म की गरंथ है, उस तक है चले बढ़ते हैं, अगली प्रस्ण की ओर तो प्रस्ण है, 16 महाजन पदों के युग में मत्रा इन में से किसकी राजधानी थी लगता है दुबारा से कोशन प्रिंट होगे दोस्तों चले इसका उत्तर दे जते हैं, इसका उत्तर है सही ये सूर्य सेन, ठीक है, चले बढ़ते हैं, अगली प्रस्ण की ओर तो प्रस्ण है, छठी सदावदी, इसा पूरो में सुद्ध की मत्वी राजधानी थी, किसकी ठीक है, तो इस प्रस्ण का सही उत्तर है, ओप्शन डी, चेंदी की राजधानी थी, ठीक है, सुद्ध की मत्वी चलिए बढ़ते हैं अगली प्रस्ण की ओर प्रस्ण है छठी सदावदी इसा पूरु का मत्चे महाजनपद इस्थित्था कहां पे तो इस प्रस्ण का सही उत्तर है ओप्शन सी राजस्थान राजस्थान में इस्थित्था मत्चे महाजनपद ठीक दोस्तों चले बढ़ते हैं अगली प्रस्ण में अ परस्ण है गोदावरी नदी के तड़ पर इस्थित महजन पद कौन सा था ठीक है तो इस प्रस्ण कर सही उत्तर हो जाएगा option A असक असक जो था गोदावरी नदी के तड़ पर इस्थित था थीक है दूस्तों चले बढ़ते हैं अगली प्रस्ण में तो प्रस्ण है कोसामबी निमलिखित में से किस महाजनपत की राजधानी थी तो इस प्रस्ण का सही उत्तर है ओप्षन भी वद्स कोसामबी जो थी और वद्स की राजधानी थी ठीक है दोस्ता वद्स इस दा राजधानी चले बढ़ते हैं अगली प्रस्ण के और तो प्रस्ण है निमलिखित में से किस महाजनपत का नाम अर्थत वेद में मिलता है तो इस प्रस्ण का सही उत्तर हो जाएगा अंग ओप्षन डी जा राइट एंसर जो अंग है अंग उनका अर्थत वेद में भी मिलता है महाजनपत का नाम ठीक है दोस्तों चले बढ़ते हैं अगली प्रस्ण में तो प्रस्ण है 16 महाजनपतों में कुल कितने महाजनपत उत्तर प्रदेश में इस्थित हैं तो इस प्रस्ण का सही उत्तर है आठ ठीक है दोस्तों ओप्षन सी जा राइट एंसर आठ महाजनपतों जो थे वो उत्तर प्रदेश में इस्थित थे चले बढ़ते हैं अगली प्रस्ण के और तो प्रस्ण है निमलिखित में से कौन समहाजनपत आज के समय में पाकिस्तान छेदर में इस्थित है तो इस प्रस्ण का सही उत्तर हो जाएगा ओप्षन भी गानधार जो गानधार है वो पाकिस्तान में इस्थित है ठीक है दोस्तों चले बढ़ते हैं अगली प्रस्ण के प्रस्ण है मच्चे महाजनपज जिसकी राजधानी विराट नगर्थी निम्लिखित में से वर्तमान में किस छेत्र में इस्थित है तो इस प्रस्ण का सही उत्तर हो जाएगा आप्शन डी जैपूर राजस्थान अभी जैपूर राजस्थान में इस्थित है ठीक है दोस्त चले बढ़ते हैं अगली प्रस्ण की और प्रस्ण है छठी सतावती इसापुरो महाजन पदों में समायनता राज तंत्र साशन व्यस्था थी लेकिन दूसरे महाजन पदों में गवतंत्र संचन व्यस्था थी जो थे तो इस प्रस्ण के सही उत्तर हो जाएगा ओप्शन सी वज्जी मल ठीक है दोस्ता वज्जी मली जा राट एंचन चले तो अगली प्रस्ण की और मुड़ते हैं अपका प्रस्ण है निमलिखित में से कौन सा महाजन पद बुंदेल खंड छेत्र में इस्थित था ठीक दोस्ता तो इस प्रस्ण का सही उत्तर है आप्शन सी चेंदी चेंदी दो ठा वो बुंदेल खंड में इस्थित था ठीक है दोस्ता चेंदी जा राट अंचर चले बढ़ते हैं अगली प्रस्ण की और तो प्रस्ण है निमलिखित में से किस महाजन पद की राजधानी चंपा थी तो इस प्रस्ण का सही उत्तर हो जाएगा ओप्शन बी अंग अंग की राजधानी चंपा थी ठीक है दोस्ता तो चले बढ़ते हैं अगली प्रस्ण की और तो प्रस्ण है एक मात्र महाजन पद जो दच्छीन भारत में था ठीक है बस्तो तो इस प्रस्ण का सही उत्तर हो जाएगा ओप्शन ए अस्मक अस्मक जो था वो दच्छीन भारत में इस्थित था ठीक है इसलिए बढ़ते हैं अगली प्रस्ण की और तो प्रस्ण है कमबोज महाजन पद जिसकी राजधाने हाटक थी निमलिखित में से आज किस वर्तमान छेतर में इस्थित था तो इस प्रस्ण का सही उत्तर हो जाएगा ओप्शन डी ओप्शन डी जा राइट एंसर ठीक है पूछ राज जोरी छेतर कस्मीर में जहीं कस्मीर में था ठीक है दोस्तों चलिए बढ़ते हैं अगली प्रस्ण की और तो आपका प्रस्ण है प्राचीन स्रस्वति का नगर विन्यान किस आकिरती का था ठीक है दोस्तों इसमें पूछा गया है प्राचीन स्रस्वति का नगर किस आकार में था ठीक है तो इस प्रस्ण का सही उत्तर हो जाएगा आप्शन डी आर्द चंद्रकार आर्द चंद्रक की अकार में था चले बढ़ते हैं अगली प्रस्ण की और तो आपका प्रस्ण है महाभारत के अनुसार उत्तरी पांचाल की राजधानी इस्तित्थी तो इस प्रस्ण का सही उत्तर हो जाएगा ओप्शन सी अही चाज छत्र में ओप्शन सी जा राइट एंसर ठीक है ओप्शन सी जा राइट एंसर चले बढ़ते हैं अगली प्रस्ण की और तो प्रस्ण है पर्थम मगत समराज का उत्कर्स किस सदी में हुआ था तो इस प्रस्ण का सही उत्तर है ओप्शन भी छठी सदी इसापूर में हुआ था ठीक है दोस्ता चले बढ़ते हैं अगली प्रस्ण की और तो प्रस्ण है निमलिखित में से मगत का कौन सा राजा सिकंदर महान का समकालिन था तो इस प्रस्ण का सही उत्तर हो जाएगा जो सिकंदर महान का समकालिन थे तो इस प्रस्ण का सही उत्तर है ओप्शन भी धनानंद धनानंद जो थे वो सिकंदर का समकालिन थे ठीक है दो दोस्तों चले बढ़ते हैं अगली प्रस्ण क्या और तो प्रस्ण है पहला इरानी सासक जिसने भारत के कुछ भाग अपने आधिन किया था जो पहला भी देशिया आतरा था इसमें पूछा गया दोस्तों जो पहले भी देशिया आतरा जो इरान चायव थें जोसने भारत के कुछ भाग को अपने आधिन किया थें ओथें डेरियस पर्थान ठीक है ओप्शन सी डेरियस डेरियस पर्थान थें ठीक है दोस्तों जो थें ठीक है चली बढ़ते हैं अगली प्रस्ण की और तो प्रस्ण है मगद के राजा अजाद सत्रू का किस गनराज के साथ युद्ध हुआ था तो इसमें पूछा गया है अजाद सत्रू का गनराज के साथ युद्ध हुआ था किस गनराज के साथ युद्ध हुआ था तो इसका सही उत्तर है वाजी वैसाली ओप्शन यही जा राट एंसर ठीक दोस्तों तो आज का वीडियो यही तक अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चेनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें